अपकमिंग जो भी एक्जाम्स होने वाले हैं हम इरपुर कमिशन में, चहकलर का हो, जिवाइटी का हो, अधर जो भी हो, तो इंपोर्टेंट करेंट फिर्स हम डिसकस करेंगे, तो बस वीडियो को लास तक देखना, आप अगर इन क्वेशन्स को ध्यान से पढ़ लोगे, गर क्योंकि दोस्तों, जहां से questions आ रहे हैं HPCC में, बहाँ English Medium में ही current phase होते हैं, तो थोड़ा सा manage करियेगा, question है, which bank has collaborated with IIT Bombay for providing credit facility to start-ups and MSMEs, कौन सा ऐसा bank है, जिसने collaboration की है, IIT Bombay के साथ, provide करना है credit facility, जो यह start-ups है, MSMEs है, तो यह Indian bank है, तो यह याद रखो, in which month, year, India recorded the highest monthly merchandise export, export सबसे ज़्यादा हुआ है, जुलाई 2021 में, which district of करनाट का stood first in successful implementation of Scala scheme in July 2021, जुलाई 2021 में जब हम बात करते हैं, Scala scheme के बारे में, तो implement किया है, सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से करनाटका के उदीपी ने, या फिर who is the first Indian Prime Minister to chair UNSC debate, यह काफि इंपोर्टेंट है, नरेंदर मोदी, कोई भी ऐसा क्रेंट फेर जिसमें नरेंदर मोदी नाम होगा, वो important हो ही जाएगा, दोस्तों, अगर मैं Australian Prime Minister के special trade envoy की बात करूँ, यहाँ पे जो trade बगएरा होता है, उसमें एक दूत की तरह, तो Tony Abbott हैं का नाम, तो यह नरेंदर मोदी जो हैंनोंने रिसेंटली लॉंच किया है, कैसलेश है और कॉंटेक्टलेस इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, डिस्टल पेमेंट के लिए, तो नरेंदर मोदी ने इसको लॉंच किया है, यह भी इंपोर्डेंट है, आप सभी को बता है, हर एक कोई भी टूर्नामेंट जो है, उसमें कोई ना कोई थीम सोंग रिलीज किया जाता है, तो टोक्यो पेरलेंपिक्स 2020 जो हैं इसके लिए, संजीब सिंग ने यह सोंग लॉंच किया है, उसके बाद नेलियोडे, बासुदेबन, नमबूद्री, इनका हाल ही में निधन हुआ है, तो यह किस नृत्य से संबंधित है, तो यह दोस्तो कथकली से संबंधित है, कमेंट और के बताना कमेंट वोक्स में कथकली जो है, किस राज्य का प्रसिद लोखनरित्य है तो ये तो इजी है गोल्ड मेडल भी नोंने जिता दिया तो नीर चोपडा याद रखो ये इंपोर्टेंट है प्राइम निस्टर सो प्रेजिडेंट्स जो है कंट्रीज के ये इंपोर्टेंट रहते है निकल पशिन्यन इनका नाम याद रखना अर्मेनिया निकल पशिन्यन वो लॉंच्ड दी इनिशेटिव डेली एट रेड़ 2047 तो ये अर्विंद केजरिवाल जो CM है यहां के इनोंने लॉंच किया है बिच बैंक हैस रिसेंटली लॉंच्ट आ न्यू फीचर SIM Binding for its Mobile Banking customers तो ये बैंक कौन सा है ये SBI है इसने SIM Binding जो है एक फीचर लॉंच किया है अपने कस्टमर्स के लिए most important at which place DEF Expo 2022 is scheduled DEF Expo यानि की जो डिफेंस बगएरा है उसके लिए तो ये 2022 में scheduled किया गया है गांधी नगर comment करके बताईए गांधी नगर जो है किस स्टेट की capital है राजधनी है in a state हर हिथ store important है scheme जो है ये लॉंच की गई है तो ये state है हरियाना important questions है ये schemes जब भी किसी भी state में होती है कोई भी तो यहां से questions पक्का बनते है who holds the world record in women's 400 meter hurdle तो ये इनका नाम है सिर्णी मेशलोलिन तो इनका नाम याद रखना है इनोंने world record बना दिया है और ये 400 meter hurdle क्या होती है suppose करो कि कोई दोड़ता है और साथ में jump भी मारना होता है कुछ दोड़ना होता है आगे फिर से jump मारना होता है hurdle race होती है which bank has been empaneled as an agency bank to RBI in August 2021 तो RBI के लिए एक ऐसा bank जो की agency bank की रूप में काम करेगा तो ये है Indusland Bank important question है ये भी who has been appointed as the chief of the China-Pakistan economic corridor CPAC बहुत important ये एक project है तो इसकी authority जो है इसके लिए जो chief बने है इनका नाम है Khalid Mansoor नामयाद रखना Paris Khadga a sports person who retired recently तो इनका संबंद किस खेल से है cricket Paris Khadga important खिलाडी रहे है ये भी which organization has undertaken the installation of agro automatic weather stations agro automatic weather stations जो है अगर इनको install करना है तो इसकी जिम्मेदारी ली है Indian Meteorological Department important है आप मैं से क्या कोई comment करके बता सकता है कि Indian Meteorological Department है कहां पे इसका headquarters कहां पे है how many industrial corridors have been approved under the national industrial corridor program NICP तो 11 जो है इनको develop किया जा चुका है मतलब approval जो है मिल चुका है अब डिवेल्प किया जाएगा Under the ages of which ministry has the government approved the establishment of defense cyber तो basically जो ministry of defense है रक्षा मत्राले जो है इसके under जो है जो सरकार है उसने approval दिया है कि defense cyber agency जो है इसको बनाया जाएगा With the beach international agency कि इस अंतरास्ट्री agency के साथ Government of India अंभार सरकार जो है इसने sign किया है dollar 250 million project किसके लिए long term dam safety program के लिए तो world bank है ये world bank के headquarters कहां पे है comment करके बताना ज़रा which organization has launched the Indian customs compliance information portal तो ये CIP जो है दोस्तो इसको launch किया गया है central board for indirect taxes customs के द्वारा तो ये याद रखो next question which state government has launched भूकंप alert app most important तो उत्राखंड which Indian state government will present its first ever paperless budget on 13th अगस्त तो तमिल नाड़ू ने हाल ही में ये launch किया है for which state या फिर union territory the department for promotion of industry and internal trade has notified a new scheme for industrial development तो ये scheme जो है ये जम्मू कश्मीर ने यहां पे introduce की है तो ये याद रखना with who India has resumed negotiations for free trade agreement तो European union जो है इसके साथ फिर से शुरुवात कर दी है जो negotiations है ताकि free trade agreement बने ठीक है European union जो है इसमें काफी सारे देश है ये रोप के who is the national record holder in the immense 3000 meter steeple chase तो steeple chase 3000 meter में जो national record holder है यानि की भारत में सबसे आगे हैं ये हैं अविनाश सवले what was the theme of the world day against trafficking 2021 तो ये भी important है world day against trafficking 2021 में theme जो रहा ये रहा victims voices led the bay in which state या फिर union territory क्राइकल पोर्ट is located तो ये पुडुचेरी में है क्राइकल पोर्ट ये सुर्ख्यों में रहा याद रखना who is the first Muslim to be nominated as the ambassador at large for international religious freedom तो ये ambassador जो है ये नोमिनेट किये गए हैं रशद हुसेन which country hosted the G20 culture ministers meeting 2021 तो ये इटली में हुई है ठीक है G20 culture ministers meeting which country holds the world record in the mixed 4 into 100 meter medley relay तो ये दोस्तो world record बनाया है ब्रिटेन ने तो ये इंडिया ने होस्ट किया है इसको chairmanship जो है ये इंडिया की है BRICS counter terrorism working group meeting 2021 ये important question है who was known as the miracle mom from Chandigarh तो मानकोर इनका नाम है ये सुर्खियों में रही है recently on which date Muslim boom and rights day was observed in India for the first time तो अगस्त एक तो ये भी याद रखना important है which institute has collaborated with the ministry of Ayush to conduct a study on अशब गंधा for promoting recovery from COVID-19 COVID-19 से अगर recovery चाहिए राहत चाहिए तो अशब गंधा जो है ये महतपून है तो इसके उपर study करनी है तो ministry of Ayush जो है इसने collaboration की है किसके साथ London School of Hygiene and Tropical Medicine ये याद रखो who has been elected as the leader of a Palestinian Islamist group in August 2021 तो Ismail Haniye जो है इने दोस्तों leader बनाया गया है Palestinian Islamist group का which two countries collaborated recently to develop rapid testing for COVID-19 in under 30 seconds सिर्फ 30 seconds में ही पता लगाया जा सकता है कि COVID-19 है या नहीं तो India और Israel ने साथ में मिलके काम किया है इसके उपर which city in India become the first city to achieve 100% COVID-19 vaccination तो ये city रही है दोस्तों भूमनेश्वर याद रखना this is a capital of Odisha who is the oldest weightlifter to win an Olympic gold in weightlifting ये भी important है Liu Zunzon इनका नाम याद रखना काफी age हैं की फिर भी इनोंने gold medal जो है जटक लिया है जो recently हुए है Olympic जपान में who is the first Italian man to win an Olympic medal in a 100 meter race तो ये first Italian man है इसलिए important है तो Marcel Jacobs इनका नाम याद रखना 100 meter race जो है इसमें gold medal किस ने जीता है ये इनोंने जीता है पहले जो Usain Bolt है वो जीतते थे लेकिन अब retirement उनोंने ले ली है who is the first female member to win 7 medals in a single Olympic event Michael Phelps आपको नाम पता होगा USA के काफी सारे medals वो जीतते थे एक ही मतलब event में जैसे swimming बगारा में तो अब महिलब जो हैं ये भी बन चुकी है इनका नाम है Emma McCune तो इनोंने भी 7 medals जीत लिए हैं इसलिए नाम important है याद रखना which company has collaborated with state-run convergence energy services limited to set up EV यानि की electric vehicles charging point in metro cities तो ये हिंदुस्तान petroleum corporation limited है तो इसने collaboration की है जो state-run convergence energy services limited है ठीक है ताकि charging points जो है metro cities जो है कुछ है उनमें establish किया जा सके who won the Hungarian Grand Prix 2021 most important तो establishment औकोन इनका नाम याद रखना Hungarian Grand Prix 2021 इनोंने ही जीता है in which month world breastfeeding beak is observed every year तो ये अगस्त में मनाया जाता है ठीक है स्तनपान हपता in terms of vaccinations per people which Indian state ranked the first तो ये गुजरात है दोस्तों हर एक ब्यक्ति को मतलब दो vaccines तो लगी चुकी है लगभग इसूरू उडाना इनोंने हाल ही में retirement जो है ये अपनी घोशित की है तो ये किस cricket मतलब इनका sport जो cricket है लेकिन country कौन सी है तो शरी लंक का याद रखो who is the author of the newly published book नहरू तिबबत and China तो ये अवतार सिंग भाशिन की है और important book है याद रखियेगा question आएगा exam में according to the Forbes fortune global 500 list इसमें उनी का नाम आता है जो काफी powerful है which companies ranked first in terms of total revenues in a fiscal year मतलब total एक साल में ही सबसे ज़्यादा पैसा इनोंने कमा लिया है ABC center has become operational again तो तमिलनाडू जो है यहाँ का तो ये animal worth control center है ठीक है तमिलनाडू यहाँ हाली में शुरू हुआ है फिर से in which Indian city two major smart city projects will be inaugurated तो ये city काउन से है विसाखा पंड़ा में है अंदर प्रदेश में है ये ठीक है two major smart city projects जो है फिर से यहाँ पे मतलब इनका उदगाटन जो है हो चुका है in which state unit territory मालदीब्स style water bilas will be set up तो ये लक्ष द्वीप में स्मग्र शिक्षा scheme covers the school education from which class to which class ये दोसो प्री स्कूल जो है जो अंगनवाडी टाइप आप बोल सकते हैं बहां से लेके 12th class जो है सबी बच्चों को cover करेगी स्मग्र शिक्षा scheme जो है which Russian city was revenue of India-Russia joint training exercise Indra 2021 most important तो ये बोल को grad है Russian city है याद रखना important question who is the chief of staff of US army who recently visited India इंडिया में आये थे दोस्तो जनरल जेम्स उसी मेको बिले तो इनका नाम important है लोवलीना बोरगेन who won the boxing bronze medal in Tokyo Olympics is from which state तो आसम से हैं ये ये भी important question है महिला है boxing से related in a silver medal दिलाया है इंडिया को bronze medal दिलाया है इंडिया को recently उसके बाद उमलिंगला पास which बाद recently news is located in which state union territory of India तो लदाख का दर्रा है एक उमलिंगला तो नाम याद रखना important है question आ सकता है चर्चा में रहा है which state government has launched the मकलाई थेड़ी मुर्थभम scheme और मैं already आपको बता चुका हूँ schemes जो होती है किसी भी state की यहां से questions पका आते हैं तो मकलाई थेड़ी मुर्थभम scheme Tamil Nadu रभी दहिया won the wrestling silver medal in Tokyo Olympics तो ये किस राज्योसी हैं और आप सभी को बता है हर्याना के काफी सारे खिलाडी है नोने medals जीते हैं नीरे चोपड़ा बगएरा तो महतपूर्ण राज्य है ये Indian Air Force Chief Air Chief Marshal RKS Bhadhoria has recently visited this country तो ये important नहीं क्योंकि काफी सारी countries को विजिट करते रहते हैं घर भी याद रखना इस्राइल बिच मिनिस्ट्री हैस और्गनाइज दा नेशनल बैबिनार ओन ट्रांसफोर्मिंग एजुकेशन इन दी लाइट ओफ इंडियन नोलेज सिस्टम लेंगवेज आर्ट सेंड कल्चर तो मिनिस्ट्री ओफ एजुकेशन जो है इसने और्गनाइज किया है नेशनल बैविनार ठीक है ट्रांसफोर्मिंग एजुकेशन लाइट ओफ इंडियन नोलेज सिस्टम लेंवेज आर्ट सेंड कल्चर अकोर्डिंग टू दी सेंट्रल उनिवर्स्टी जामेंडमेंट बिल 2021 सिंधू सेंट्रल उनिवर्स्टी इस तो वी established in which state union territory most important question लदाख में बनेगी सिंधू सेंट्रल उनिवर्स्टी ठीक है गोगरा रीजन बिच बाज recently in news is located in which state union territory तो लदाख में ही है गोगरा रीजन नेशनल हैंडलूम डे इस ओज़र्ड ओन बिच डेट तो साथ अगस्त को national हैंडलूम डे मनाय जाता है इन अगस्त 2021 बिच कंट्री बिकेम दी latest entrant to the coalition for disaster resilient infrastructure that is CDRI तो यह बंगलादेश है तो बंगलादेश गाइंटर हो चुकी है coalition for disaster resilient infrastructure में recently क्या हुआ है taxation laws amendment will 2021 जो है यह पास किया है लोकसावा में ताकि remove किया जा सके the contentious retrospective tax provision in income tax act मतलब कुछ एक provisions है income tax act जो है उसमें इनको remove करना है तो who was finance minister when retrospective tax provision was included in 2012 तो यह basically उस ताइम प्रणाब मुखरजी जो है यह आप खह सकते हैं finance minister थे ठीक है और अब इनको remove करने के लिए एक bill जो हो चुका है तो प्रणाब मुखरजी याद रखो 2012 में finance minister which date in August marks the anniversary of the world's first atomic bombing तो यह 6 अगस्थ है दोस्तो इसको आप बोल सकते हैं anniversary है यह world's first atomic bombing की Hiroshima नाम आपको याद होगा 6 अगस्थ but is the title of autobiography of major ध्यान चंद most important goal who are the two silver medal winners from India in Tokyo Olympics तो यह मीरा भाई चानू है सबसे बहले इनोंने दिलाए था उसके बाए रभी कुमार दहिया याद रखो और gold medal तो नीरज चोपडा ने दिलाए है which country is host to the international army games 2021 most important question तो रशिया जो है इसने host किया है international army games को 2021 में गंगा पाथवे which is had to be a version of मुबैई's famous marine drive is being opened in which Indian city तो पटना में इसको open किया गया है ठीक है गंगा पाथवे जैमा सैम यूधी सप्रधा अदी मोटो अफ इंडिया's first indigenous aircraft carrier जिसका नाम है बिक्रांथ यह याद रखना इंडिजीनियस फर्स्ट इंडिजीनियस एरक्रांथ कैरियर इंडिया का बिक्रांथ है इसने फर्स्ट टाइम जो बीमिन है बीमिन ओफिसर्स इनको इंडिक्ट किया है ठीक है कॉमबैट जो होता है उसमें नेवी जोफ बिच टू कंट्रीज हैब कंडुक्टेड एक्सरसाइज जायद तलवार 2021 जायद तलवार ये एक्सरसाइज है भारत की और UAE की बिच कंट्री होस्टेड दी एर्थ जस्टिस मिनिस्टर समीट 2021 ओफ शंगाई कोपरेशन और्गनाजिशन तुट जीकिस्तान में ये हुई इंपोर्टेंट है विच बैंक has partnered with IIM Bangalore to provide funding for identified startups तो ये इंडियन बैंक है इसने IIM Bangalore जो है उसके साथ partnership की है प्रवाइड करना है funding for identified startups जो भी startups नए नए देखने को मिल रहे हैं उनके लिए Trifad falls under the ambit of which Indian ministry तो Ministry of Tribal Affairs जो है उसी के अंडर Trifad आता है उसी दा फर्स्ट फीमेल सिलर फ्रोम इंडिया टु कुवालिफाइ फूर दी ओलम्पिक्स यह इंपोर्टेंट है तो इनका नाम है नेत्रा कुमानन याद रखना यहां से जुरूर क्वेश्चन आएगा बिचारता टू फीमेल वेटलिफटर्स ओफ इंडिया to win Olympic medals तो ये हम देख चुके हैं लेकिन फीमेल वेटलिफटर्स पुछेगे हैं मीरावाई चानू और करणम मलेशवरी इस बार मीरावाई चानू ने और पहले करणम मलेशवरी जो है नो ने National Traders Day is observed in India on which date तो 9 अगस्त को National Traders Day मनाया जाता है उसके बाद recently 79th anniversary of Quit India Movement was observed from which place in Mumbai महात्मा गांधी गेव दी कोल ओफ डाई डू और डाई टू ड्राइव अवे बिरिटिश एर्स करो या मरो यह जो गवालिया टेंक है दूस्तों मुबई का बहां से महात्मा गांधी जी ने बोला था जो Quit India Movement है उस दिन वडवाजदा थीम ओफ इंटरनेशनल डे ओफ इंडिजीनेस पीपल 2021 तो लीविंग नो वन बिहाइंड इंडिजीनेस पीपल एंड दि कोल फोर अन्यू शोशल कॉंट्रेक्ट तो थीम्स जरूर देखना जहां जहां भी आ रहे हैं यहां से कॉशन्स बन जाते हैं उसके बाद कॉमोडोर कसारग पाटनाशेटी गोपाल राओ इनका हाली में निधन हुआ है तो इनको 31 साल महबीर चक्र मिला था तो 1971 ठीक है जो बांगला देश को रिलीज करने के लिए हमने लडाई की थी पाकिस्तान के साथ 1971 वोर तो इनका नाम याद रखो कॉमोडोर कसारागडो उसके बाद पाटनाशेटी गोपाल राओ नाम काफी लंबा है लेकिन काम बिनका काफी बड़ा था इसलिए इने बहावीर चक्र मिला था 1971 में इसको तो हम कर चुके हैं हूचेर दी UNSC High Level Open Debate on Enhancing Maritime Security तो नरेंदर मोदी विच एर हैज बीन डेलेड़ वाई United Nations as International Year of Peace and Trust तो यह 2021 है और यह important है लहाँसा गोंगर Airport which was recently news is located in विच कंट्री तो यह चाइना में है Under the Tribunal's Reforms Bill 2021 How many Appellate Tribunals Bill be abolished तो नो जो है इनको खतम कर दिया जाएगा Under National Edival Oil Mission Oil Palm What amount will be invested by the government जो National Edival Oil Mission Oil Palm है उसमें जो कुल राशी है वो उसका निवेश किया जाएगा सरकार के दोरा 11,000 करोड Which team has won Corn Calf Gold Cup 2021 तो युनाइटल स्टेट्स जो है इन्होंने कौन का जो है यह गोल्ड कप 2021 का जीत लिया है इन्विज नैशनल पार्क लास्ट रिमेनिंग पोपुलेशन ओफ दी अशियाटिक लोइन्स आर फाउंड तो यह ओवियसली गिर नैशनल पार्क जो गुजरात का वहाँ पे ठीक है इसी राश्टी उध्यान में जो बबबर शेर हैं यह देखने को मिलते हैं बड़िज दी थीम ओफ इंडियास फर्स्ट इंटरनेट गवर्नेंस फोरम IIGF तो यह है इंक्लूजिव इंटरनेट फोर डिजिटल इंडिया विच स्टेट यूनिटरिटरी हैज लॉंच्ड इनगर मुवाइल एप्लिकेशन तो यह गुजरात important question विच कंट्री हैज बिकम दिफर्स कंट्री इन दी वर्ल्ड तो ग्रांट पेटेंट फोर एं इनवेंशन वाई रिटिफिचल इंटेलिजेंस अरिफिचल इंटेलिजेंस के ओपर पेटेंट जो है यह दिया है साउथ एफ्रिका ने तो ये दोस्तों किस कंट्री में हमें देखने को मिली तो ये साओधी अरेबिया तो ये दोनों देश हैं भारत और साओधी अरेबिया अल मोहद अल हिंदी Chief Scientist of World Health Organization has urged the nations to prioritize reopening of schools amid the COVID-19 pandemic Who is the current Chief Scientist of World Health Organization? Dr. Somya Swaminathan Beach Bank has partnered with the Dhanvarsha Finbest Limited to offer loan against gold ornaments under priority sector to MSME borrowers Basically MSME के अंडर जो भी आते हैं अगर वो अपना कारोबार औगारा शुरू करना चाहते हैं तो उन्हें loan जो हैं ये गोल्ड के बदले में ही दे दिये जाएं तो जो धन वर्षा Finvest Limited है इसके साथ partnership की है Central Bank of India ने Invis City Multi-Skill Development Center has been set up under the Corporate Social Responsibility Scheme funded by Airports Authority of India AII जो है इसने दोस्तों चंडिगड में Multi-Skill Development Center जो है ये खोलने का काम शुरू किया है किसके साथ मिलके Corporate Social Responsibility Scheme के तहत तो चंडिगड याद रखो Recently, the Indian Railways has launched a one-stop solution app to help the passengers What is the name of the app? तो Indian Railways ने जो app recently start की है ये है rail मदद तो ये one-stop solution app होगी मतलब यहाँ पर आपको पूरा का पूरा हल मिल जाएगा जो भी आपकी problems होंगी as a passenger In which State Union Territory National Maritime Heritage Complex पूरा नाम इसका ये है और full form ये है तो कुछ भी पुछा जा सकता है exam में Is being developed as an international tourist destination तो गुछरात जो है ये डिवेल्प कर रहा है National Maritime Heritage Complex जो भी international tourist destinations होंगी उनके लिए In Association with the Beach Organization Government E-Market Place has organized the 5th edition of National Public Procurement Conclabe तो Confederation of Indian Industry जो है ये दोस्तो साथ में मिलके Government E-Market Place जो है ये 5th edition National Public Procurement Conclabe जो है ये organize कर रहे है Which State Union Territory has introduced Rajeeb Gandhi Award for firms that are excelling in the information technology That is IT sector Maharashtra जो है इसने introduce किया है Rajeeb Gandhi Award ऐसी firms के लिए जो IT के सेक्टर में काफी अच्छा कर रही है दूस्तों बाकी के क्रेंट फेर्स आपको WhatsApp पर available हो जाएंगे तो एक बार मैसेज जुरूर कर लेना और अगर इन क्रेंट फेर्स को आप पढ़के जाओगे तो जो भी questions बनेंगे क्रेंट फेर्स के आपके इस exam में 100% clear होंगे यह हमारी तरफ से guarantee है तो एक बार मैसेज करके इन क्रेंट फेर्स को WhatsApp पर प्राप्त कर लेना मिलते हैं नेक्स वीडियो में जाए हिंद जाए हिमाचल